हलो एन वेलकम आप देख रहे हैं बॉलिवुड गपशप और आपके साथ मैं हूँ आपकी होस्ट और आपकी दोस्ट काजोग। बॉलिवुड के दबंग खान यानि कि सल्मान खान आज अपना बर्दे सेलिब्रेट कर रही हैं सल्मान 57 साल के हो गए है सल्मान ने अपने बर्दे के खास मौके पर अपनी फामिली और फ्रेंड्स के लिए ग्रेंड पार्टी होस्ट की आक्टर के बर्दे बैच में बीट्ञा उनके कई सल्माबाद दिया शारुक खान ने भी सलमान की बएदे पाटी में पहुँचकर दबंग खान को सर्प्राइज कर दिया सलमान खान बैसे तो हर साल अपने बएदे को धमाकेदार अन्दाज में सल्वेट करते हैं इस बार भी उन्होंने अपने बएदे पर ग्रेंड पाटी की सल्मान ने मीडिया के साथ भी अपने जनम दिन का जशन मनाया उन्होंने इस मौके पर परपराजी को फुल स्वैग में पोस दिये और उनके साथ केक भी काटा इसके अलावा सल्मान ने जनम दिन पर अपने फैंस का उनके प्यार और विशिस के लिए शुक्रिया भी अदा किया है सल्मान खान ने अपने बर्दे पार्टी में ग्रेंड एंट्री मारी थी पार्टी में वो और ब्लाक लोग में किलर लग रहे थे सल्मान ने में प्राजी को भी कई पोस दिये सल्मान का स्काइल और किलर आटिटी उर्दे एक फैन्स उनके दीवानी हो गए सल्मान के बर्दे बैश के वीडियो सोशल मीडिया पर चाय हुए है सल्मान के बर्दे को स्पेशल मनाने के लिए शारुख खान भी पार्टी में शामिल हुए शारुख पार्टी में थोड़ी देर से पहुँचे लेकिन उन्होंने अपनी धवाके दार एंट्री से हर किसी का ध्यान अपनी ओखीश लिया सल्मान की पार्टी मैंट्री करते वे शारुख खान का वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है सल्मान खाना मेश्व अपना जरंदिन पन्विल के फार्म हाउस में मनाते आ रहे है लेकिन इस साल उन्होंने अपना जरंदिन अपनी बहन और पिता के घर पर मनाया इस मौकर पर बॉलिवूड के कई दिकच कलाकारों ने सल्मान की पार्टी की रौनक बढ़ाई इसमें शुनिल शेठी, सनाक्षे सिनहा, तबू, यूलिया वंतूर, अर्वाज खान, सोहिल खान, जिनिलिया जिसुजा, रिदेश देशमुग, कार्थिकारियन जो से कई बड़े सितारे सल्मान के जरनविन को खास मनाने के लिए पहुँचे सल्मान खान की बात करें तो वो फैंस के दिलों की जान है सल्मान कान को उनके यूनिक डांस मूव्स, एक्शन और अलग तरह के किरदारों के लिए जाना जाता है सल्मान खान 57 साल की उम्र में भी फटनस कोस देते हैं उन्हें लोगों का वेश जुमार प्यार मलता है सल्मान की दुनिया भर में बड़ी फान–फालोमिंग है सल्मान की एक ज्छरत पारने के लिए फैंस बैदाव रहते हैं सल्मान के बर्दे को उनके फैंस ते उहार की तरह सेलिब्रेट कर रही है हम भी सल्मान को धेर सारी बनाईया देते हैं कोरोना काल के बाद से लोगों में OTT प्लेटफॉर्म का प्रेज काफी देखने को मिल रहा है सिनिमा घरों के साथ साथ लोग OTT पर फिल्मे और वैब सिरीस देखना बहुत पसंड करते हैं इस पूरे साल OTT फ्लैटफॉर्म पर कई शानदार फिल्मे और वैब सिरीस रिलीज की जा चुकी है इस वीच हम आपके लिए उन चुनिंदा फिल्मों और वेब सीरीस के लिस्ट लेकर आए हैं जिने इस साल और महीने के आखरी हफते में ओनलाइन रिलीस किया जाएगा सबसे पहले बात करते हैं भेडिया की इन्दी सीनिमा के सूपर स्टार वरुन धवन की पॉपुलर फिल्म घेडिया सीनिमा घरों में उमूत की बता भी काम नहीं कर पाई लेकिन इस फिल्म को कृटिक्स के और से पॉजिटिव रिव्यूज ज़रूर मिले फिल्म में वरुन धवन की आक्टिंग और कमाल के VFX टेक्नलोजी की काफी तारिफ की गई इस फिल्म को 30 दिसम्बर से घर बैटे फ्री में OTT प्लेटफॉर्म जियो सिनिमा पर आप देख सकते हैं अब बात करते हैं आरिया पार की मश्बूर OTT प्लेटफॉर्म डिजनी प्लस होस्टार इस सब्ता में फिल्म आरिया पार को 30 दिसम्बर को डिरेक्ट OTT पर लेकर आ रहा है इस फिल्म में आदि वासे समुदाय की वेक्ति की ऐसी कहानी दिखाए गई है जो आपको ट्विलर देखने पर ही रोमान चित कर देगी चलिए आगे बढ़ते वे और नजर डालते हैं हॉलिवर्ट की मोस्ट अवेटिट क्राइम बेस्ट वेब सिरीज यह सीरीज इस सब तहा ओटिटी प्लेटफर्म नेटफिक्स पर 28 जिसम्मर को रेलीज की जाएगी ट्रीसन अब दर्श को को अंटर्टेन करने के लिए रेदी है इस दमदार वेब सीरीज को आप मशुहूर OTT प्लेटफर्म नेट्फिक्स पर आसानी से देख सकते हैं क्योंकि 26 दिसम्बर को रिलीज हो चुकी है Top Gun Maverick, Hollywood superstar Tom Cruise इस साल की सूपर हिट फिल्म Top Gun Maverick यानि की 1986 में आई Top Gun का Part 2 OTT रिलीज के लिए पूरी तरह से तयार है बतादे कि इस फिल्म की ओनलाइन स्ट्रीमिंग हिंदी और अंग्रेजी OTT प्लेटफर्म नेट्फिक्स पर 26 दिसम्बर से की जा चुकी है तो लुफ्ट अठाए जाए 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 दिपिका पदुकोन और शॉर्खान की फिल्म पठान का गाना बेशर्म रंग रिलीज होते ही इन दिनोग सूर्खीमों में बना हुआ है कुछ भी बात के चलते और कुछ दिपिका के किलर अर्दाओं के वजह से जा कुछ लोग इस गाने का विरोध कर रहे हैं तो वहीं ऐसे कई लोग हैं जिस गाने की जोंकर टारीफ भी कर रहे हैं इस गाने पर लोग जोंकर रीम्स भी बना रहे हैं ऐसे ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर जब कर बारन हो रहा है जिसमें एक बच्ची ने इस गाने पर अपने जबरदस्त मूज दिखाए है इस वीडियो में बच्ची वेशरम रंग पर बेहतरीन डांस कर रही है जिसे देखकर सोशल मीडिया यूजर्स ने उनकी तर्जब कर तारीफ की है बात करने इन फिल्म पठान की तो इसे 25 जनवरी 2020 को सीने में घरों में रिलीज कर दिया जाएगा और इस आरके के जो फैन है वो तो इसका बेस अबरी से इंतिजार कर ही रहे होंगे तो फिलाल मुझे दीजिये जाज़त और आप देखते रहे है ये बॉल्लिवन कफशा